इडा, पिंगला और सूस्मना अगर आपने अपने इन तीन नाडियों को काबू में कर लिया ना तो आप पूरे संसार को अपने काबू में कर सकते हो अगर ये नाडियां आपके हिसाब से चलने लग जाएं या आप इन नाडियों के इसाब से चलने लग जाओ तो पूरा संसार आपके इसाब से चलने लग जाता है मैं हूँ वास्तुकुदू अभिशेक गोयल और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्वर विज्ञान के बारे में नाडियों के बारे में मैं ये टॉपिक आपके साथ आज पहली बार डिसकस कर रहा हूँ मैंने आज तक इस टॉपिक पर कभी बात नहीं करी तो मेरे साथ जुड़े रहेगा एंट तक और आप वो बहुत जादा मज़ा आने वाला है इस वीडियो के अंदर क्योंकि मैं इस वीडियो को बहुत डिट हाज आपकाकारी बना सकते हैं जुड़े रियégerगा हम जो अपने जीवन में सांस लेते हैं वो ऐसे ही नहीं है वालब एक सांस लेना आप जब से आप पैदा हुए हैं जब से मौका मिलेगा और आज हमें केवल अपनी सांस पे ध्यान देना है अगर आपने ये वीडियो ट्रावल करते हुए देख रहे हो या भीड बढ़ाके में देख रहे हो या कुछ काम करते हुए देख रहे हो ना तो मैं आपको एक रिकमेंडेशन दूँगा वीडियो के नीचे शेयर का बटन होता है शेयर के बटन पर क्लिक कर गए आप अपने आपको वटसाइप कर दीजिए वीडियो क्योंकि मजा नहीं आएगा इस वीडियो को देखने के लिए आपको सिंप्ली क्या गरना है आपके पास एक तो टाइम होना चाहिए दूसरा आप अराम से रिलाक् बैठना कई बार बैठना जरूरण पड़ेगा तो रिलाक्ष होंके अगर आपकी वीडियो देखेंगे तो आप इसका सबसे ज़्यादा बेड़ेफिट और सबसे ज़्यादा फायदा उठापाएंगे शुरू करते हैं सबसे पहले हम नाडियों की बात करें जो नाडियां है जो हमारा ब्रीध है जो हमारा प्राण है ब्रीधिंग को बेसिकली स्वर्यूदय में स्वर्शास्तर में प्राण कहां जाता है तो जो हमारा प्राण है प्राण की अगर हम बात करें तो प्राण को तीन भागों में बाटा गया है इडा नाडि इडा, पिंगला और सुशुमना ठीक है हमारे पास टोटल तीन नाडिया होती है इडा नाडी पिंगला नाडी और सुशुमना नाडी अभी आप क्या कीजिए मैं आपको तीनों नाडियों से थोड़ा सा रूब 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 राता हूँ जो हमारी human body है इसको दो भागों में बाटा जाता है एक left side और एक right side जो left वाला portion है वो इडा नाडी गवन करती है जो right वाला portion है वो पिंगला नाडी गवन करती है और जब ये दोनों नाडिया एक्टिवेट होके आपस में मिलती है जिसको शक्ती स्वरूप भी कहा जाता है तो हमारी सुशुणन activate होती है सुशुणन आप बहुत ही कम समय के लिए बहुत rare time के अक्टिवेट होती है और होती भी कब है जब आप एडा से पिंगला में प्रवेश कर रहे हो या पिंगला से एडा में प्रवेश कर रहे हो तीक है एक point of time पर आपकी एक ही नाड़ी active रह सकते हो एक टेक्नीक है छोटी सी जो मैं आपके साथ शेयर करूआ और अगर आपको नाड़ी नहीं आपसे बदली जा रही तो जो नाड़ी एक्टिव है उस नाड़ी के हिसाब से अगर आप अपना जीवन वतीत करो अपना जीवन चलाओ या वो कर्म करने लगो जो नाड़ी जिस कर्म को फैसिलिटेट करती है जिस कर्म का साथ देती है तो ये जो आपकी फिब बोड़ी माइंड और आपका जो सोल है वो हमेशा आपके आपके लिए लाब करी अच्छा गाम करेगा तो सबसे पहले तीन नाड़ी का कौन सी बताई मैंने आपको इडा पिंगला और जो हमारी लेफ्ट नाड़ी होती है मलब ये जैसे मेरा लेफ्ट हैंड है तो ये हो गई इडा नाड़ी मेरा जो राइट हैंड है राइट साइड ये हो गई पिंगला नाड़ी इडा नाड़ी जो है इसको चंद्र नाड़ी भी कहा जाता है इसको चंद्र नाड़ी भी कह सूरिये अब सबसे पहले यह चेक करते हैं कि आपकी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इस समय पर कौन सी नाड़ी आपको सिंप्ली क्या गरता है यह एक अंगुठा लीजिए और इस अंगुठे से सबसे पहले लेफ्ट में रखिए और सांस देने की कोशिश कीजिए अगर इस नोज से आप फ्रीली सांस ले पा रहे हो तो इसका मतलब यह वाली बंद है राइट वाली चालोगे अब दूसरा आपको क्या गरना है इस पर उठा रखिए ऐसे नीचे सांस लेनी कोशिश कीजिए अगर आप इस नोज से बिल्कुल फ्रीली सांस ले पा रहे हो और जब आपने यहां पे पर हूठा Rखा तो यहां पर कोई pressure नहीं बन रहा तो इसका मतलब है कि यह वालाई आपकी बन है यह वालाई आपकी चालु है अगर आपने सांस लिओ और इस अंगोठे पर pressure बना और यहां से भी आप सांस बढ़ी मुश्किल से ले पा रहे हो यहां भी प्रेशर बन रहा है तो मतलब आपकी left nostril active है अब इसी चीज़ को हमें पिक्चर के माध्या में से समझने की कोशिश करते हैं मैंने यहां पे एक nose का डायग्राम दिया है अगर मैं ऐसे खड़ां ठीक है आप में को देखे रों फ्रेंट से तो यह हो गया मेरा left side और यह हो गया मेरा right side तो left side जो है इडा नाड़ी होती है right side जो है इसको पिंगला नाड़ी कहते हैं इडा नाड़ी को हम लोग चंदर नाडी या मून भी कहते हैं और इसको पिंगला नाडी को हम लोग सूरिय या संगी कहते हैं अब ये जो दोनों नाडियां है जो बीच की नाडी है आपको दिख रही है मैंने उपर लिखा है सुशुमना नाडी होता क्या है जब इडा नाडी तिंगला में प्रवेश करती है तो कुछ तीन से चार मिनट के लिए जो ये सुशुमना नाडी है ये आपकी आपकी अक्टिवेट होती है 3-4 मिनिट के लिए और वैसे सुशुमना आपकी रेगुलर इंटर्वल्स पर अक्टिव नगी रहती रेगुलर इंटर्वल्स पर अगर आप देखेंगे तो या तो आपकी इडा नाडी अक्टिवेट रहेगी या आपकी पिंगला नाडी अक्टिवेट रहेगी जैसे अभी मैंने आपसे चेक कराया तो आपने देखा होगा कि आपकी दोनों नाडिया अक्टिव नहीं है या तो आपकी इडा एक्टिव हैं या आपकी पिंगला एक्टिव हैं Most of the लोगों की इस समय पे जब आप वीडियो देख रहे हो आपकी left nostril active होगी इडा नाडी आपकी activate होगी अगर आप इक relax जगा पे अराम से बैठे हो तो और उसी state में आप राम से इस वीडियो को आगे तक enjoy कीजिए अब ये जो दोनों नाडियां हैं इनका purpose क्या है जो इडा नाडी होती है इडा नाडी का purpose है cooling इडा नाडी आपके शरीर को थंडा करने का काम करती है cool करने का काम करती है इसलिए इसको चंदर नाडी भी कहा जाता है और सूर्य की जो नाडी है ये आपकी body को गरम करने का नाम करती है hot करने का नाम करती है इसलिए इसको सूर्य नाडी भी कहा जाता है पिड़ा नड़ी, बोड़ी को पूल करेगी, पिगला नड़ी, सूरिया नड़ी, बोड़ी को गरब करेगी, अब अगर आपकी जो नड़ी एक्टिव है, उस पॉंट आफ टाइम पे, अगर आप उस नड़ी से मिलता जूता काम कर रही हैं, तो तो आपको अच्छे रिजर् तो आपको लाइफ में प्रॉब्लम्स और परिशानियों का सामना करना पड़ेगा ठीक है अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो इडानाडी in इडा नाड़ी इसका काम क्या है इडा नाड़ी का क्या है इडा नाड़ी आपको आपकी बॉड़ी को पूल करने का काम करती है ठीक है आपकी बॉड़ी को ठंडा करने का काम करती है तो कहा जाता है कि जो भी आपको ठंडे दिमाग से करने वाले काम है रिलाक्स रहे के करने वर्षपले काम है ऐसे काम जिन कामों में फिजिकल इनवाल्मेंट फिजिकल बॉड़ी की इनवाल्मेंट बिल्कुल भी नहीं है आपको वो काम करने चाहिए जैसे क्वाइं क्वाइं और आड़ी के एक्टिवेशन में जब इदा नाड़ी चालूग है दवाब कर सकते हो कुछ पढ़ना है आपको अराम से बैट कर बिना कोई physical body के involvement किये आपको relax रहके अगर कुछ पढ़ना है तो आप इडा नाड़ी जब आपकी active है तो आप ये काम कर सकते हो इसके अलावा कुछ आपको liquid अबे पीना है इडा नाड़ी जब आपकी active है उस पांट अफ टाइम पे हो क्या रहा है आपका श्रीर cool down हो रहा है तो solid food को आपको avoid करना चाहिए क्योंकि solid food जब आप खाते हो तो वो digestion का जो process है वो body को heat up करता है इदर cooling चल रही है पेट में आपने गरम करने वाला काम डाल दिया तो वो mismatch होगा जिसकी वज़े से problem create होगी तो liquid अगर आप पीना चाहते हो पानी पीना चाहते हो juices पीना चाहते हो ठंडा गुस्तो भी खाना चाहते हो तो आप ये इडा नाड़ी की जब आपकी इडा नाड़ी active है तो उसमें आप खास करते हो ठीक है ऐसे ही एक बार सूरिय पे भी बात करें सूरिय नाड़ी के रूबर सूरिय नाड़ी आपको गरम करने का नाम करती है होट करने का शरीर को गरम करने का नाम करती है तो इस पॉइंट अफ टाइम पे कोई भी फिजिकल टास कोई भी फिजिकल टास कोई भी फिजिकल टास क अगर आपको करना है घर पे कोई काम करना है फिजिकल काम करना है आपको जिन जाना है वोक आउट करना है कोई भारी समा शरीर जिस काम में खर्च हो उठके यहां से वहां जाना है तो शरीर लगेगा ना वर्काउट करना है तो फिजिकल स्ट्रेंथ चाहिए तो जिस भी काम में आपको फिजिकल स्ट्रेंथ चाहिए बेसिकली ये काम आप पिंगला नाडी के अंदर सूर्य नाडी के अंदर आप लोग ये काम कर सकते हैं जैसे मैंने बताया कि इडा नाडी के अंदर आपको लिक्विड फूर खाना चाहिए यहाँ पे जब आपकी पिंगला एक्टिव है तो उस पॉइंट ऑफ टाइंग पे आप लोग रोटी या किसी भी प्रकार का सॉलिड फूड खा सकते हूँ जब आपकी पिंगला एक्टिव होती है तो थंडा खाने से बचना चाहिए पिंगला एक्टिव है सूर्य नारी एक्टिव है और आपने ऐस्क्रीम खाली आपने थंडी केंपा भी लिए थंडा पानी भी लिया तो वह फिर आपके शरीर को दुशान देगा क्योंकि पिंगला क्या है बॉडी आपकी इस समय अपने आपको प्रिपेर कर रही होती है डाइजेशन के लिए और जैसे ही आप कुछ थंडा खाते हो तो आप क्या करते हो उस हीट को उस डाइजेस्टिव फोर्ज को पिंगला की फोर्ज को आप लोग खतम कर देते हो तो जब आपकी पिंगला एक्टिव है तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे रिकमेंडेड है कि आप लोग सॉलिड फूड खाईए और थंडा खाने से परहेच कीजिए अब क्यूंकि जो इडा नाडी है वो शांती का प्रती है पूलिंग का प्रती है ठीक है तो इस नाडी के अं अगर हम बात करें तो आप यहां पर दिसीजन ले सकते हैं या यूँ कहा जाए डिसीजन अगर नहीं भी लेना तो डिसीजन लेने के लिए जिस चर्णिंग की जरूरत है जिस बातचीत की जरूरत है अपनी टीम के साथ बैठ कर आपको शांती से कुछ डिसकस करना है दूसरों के इंपुट्स अगर आपको सुनने हैं उसको अपने वैबार में अपने बिजनस में इंकॉर्पोरेट करना है तो यह काम आप इडा नाडी के अंदर चंद्र नाडी के अंदर कर सकते हैं लेकिन अगर यह काम सूर्य नाडी के अंदर आप करोगे तो सूर्य नाडी क्या है सूर्य नाडी है एक्षन सूर्य नाडी के अंदर इडा नाडी में आपने सब की सुन ली चर्णिंग कर ली मंधन कर लिया आप एक निडने पे पहुँच गए वो नि decision making जो है वो अगर आप सूर्य नाड़ी में करते हो तो अच्छा है क्योंकि सूर्य क्या है वो सुनता नहीं है उसको तो बस task दे दो क्योंकि सूर्य नाड़ी क्या है वो तयार है action लेने के लिए जब सूर्य नाड़ी active है आपकी तो अब आप तयारो अब आप शांत नहीं बैठ सकते हैं अब आपको कुछ करना है अब आपको decision लेना है चर्मिंग एडा में हो जाएगी लेकिन यहां पे तो फटाफट टास्क क्या है तब हो गया चिंतन मन्थन जो होना था इडा में हो गया अब अपने को फटाफट decision लो और आगे बढ़ सूरिय नाड़ी अगर आपकी active है तो आपको अगर मन्थन करने की जरूरत है तो वो फाइली बंद करतो जिस पर decision लेना है क्यों क्योंकि सूरिय नाड़ी अगर आपकी active होगी ना तो आप जल्द बाजी में गलट decisions ले लोगे जिसकी वज़े से आपको नुक्सान हो सकता है तो ये काम आप कर सकते हो decision making का आप काम कर सकते हो किसी बंदे से कोई लड़ाई जगड़ा हो गया ठीक है उसको मनाना है तो ये काम आप यहाँ पर कर सकते हो forgiveness माफी देनी है या माफी मांगनी है तो वो काम शांती से होता है ये काम आप कीड़ा नाड़ी में कर सकते हो किसी को धंकाना है उल्टा तो ये काम आप सूर्य नाड़ी में कर सकते हो वैपार की बात करें पेमेंट मांगते हैं वेपार में वेपारियों से पेमेंट मांगते हैं तो अगर आप पrecision कि अगर आप इड नाडी में पेमेंट मांग गोंगे तो क्या होगा इक्तिंवेट होगी और जब मैंशनों करोंगे ना तो सामने वाला को बहुत लाइटली ले लेगा, पेमेंट नहीं देगा, यहाँ पे आप लोग, पेमेंट्स, यहाँ पेमेंट्स मांग सकते हो, जब आपकी सूर ये नाड़ी आक्टिव है, तो आप ये पेमेंट्स की कलेक्शन बगेरा जो है, वो आप कर सकते हो, और आगे और आगे फर्दर बात करे तो जो इडा नाड़ी है, चंदर नाड़ी है, ये रीप्रेजेंट करती है आपके emotions को ठीए, सूर्य नाड़ी जो है, ये रीप्रेजेंट करती है आपके actions को मतलब जब आपकी चंदर नाड़ी active होगी, तब आपके दिमाद में, आपके mind में बहुत जादा emotional thoughts आएंगे लेकिन जब आपकी पिंगला active होगी, जब आपकी सूर्य नाड़ी active होगी, तो emotions बीच में नहीं आएंगे टास्क क्या है, करना क्या है, action क्या है, आप लोग उस पे focus करते हों तो ऐसे बहुत सारे काम, बहुत सारी चीज़ें हैं, जो आप अलग अलग नाड़ियों के हिसाब से अपने जीवन में कर सकते हों, तो सबसे पहले basic से start करें, आपको आज से करना क्या है, सबसे पहले तो अपने खाने पे focus करें, खाने पे focus करने का मतलब क्या है, जब आपकी पिंगला सूर्य नाड़ी, जब आपकी right side वाली पिंगला नाड़ी सूर्य नाड़ी active हो, उसी point of time पे आप लोग अपना भोजर्ग रहन करें, अपना खाना खाएं, उससे क्या होगा, आपको किसी भी प्रकार के अगर digestive issues हैं जीवन में, acidity, bloating, gas, indigestion, कोई भी problem है, तो वो आपकी खताम जाएगी, उससे आपको बहुत जादा relation मिलेगा, और कोई भी mental काम है, emotional काम है, जिसमें physical body की कोई requirement नहीं है, वो काम आप अपना इडा नाड़ी में करें, बच्चों को ब बच्चों को बढ़ाना है, अब बच्चों की age अगर छोटी है, अगर आपको बच्चों को बड़े प्यार से tackle करना है, तो उस point of time पे अगर आपकी सूर्य नाड़ी active होगी ना, तो आप बच्चों को लेके बहुत जादा impatient हो जाओगे, दो मिनिट समझाओगे और तीसरी म बच्चों को फिर बाद में आपको दुख होगा कि हाई मैंने क्यों बीट दिया, लेकिन अगर आपकी इडा नाड़ी active होगी, अगर आपकी चंदर नाड़ी active होगी, तो आपके अंदर हो patience आएंगे जो बच्चों को चाहिए, बड़े बच्चे हैं, 18 साल, 19 साल, 20 साल के ब कमान दोगे, वो नी सुनेगा, उसके लिए आपको सूर्य नाड़ी चाहिए, क्योंकि जब आप सूर्य नाड़ी की activation में जब आप अपनी कमान देते हो, तो फिर बच्चा उसको ना नहीं कर पा, तो अगर था भई मैंने अगर ना किया, तो लठी आएगा फिर सीथा, ठीक जो नाड़ी अक्टिव है, उसके हिसाब से आपको काम करना है, आपको ही कहता है, मेरे को बहुते स्भूख लग रही है, ठीक है, और मैं जो है, मलना मैं रह नहीं बारा, मेरे को खाना खाना है, ठीक है, और मैं को solid food ही खाना है, मुझे लिट बिट कुछ पीना दी, और मेर generic time intervals है, हर नाड़ी के, चाहे आप पीडा लो, चाहे आप शुमना दो, चाहे आप पिंगला लो, जो generic time intervals है, वो है 60 minutes, यानि एक घंटा, या एक घंटे से लेकर 1.2 hour, ऐसे ही पिंगला भी, जब active होती है, तो active होने के बाद, या 60 minutes, या 1 hour, 1.20, वना 20 minutes तक चलती है, इडा से जब तिंगला में आप प्रवेश करते हो, तो बीच में जो सुशुमना है, वो एक मिनट से लेकर, चाहर मिनट तक active रहती है, या तो एक मिनट में ही नाड़ी बदल जाती है, या कई बार 4 मिनट तक भी सुशुमना चलती ह जो सुशुमना नाड़ी है, जब आपकी सुशुमना नाड़ी active होती है, तो कहा जाता है, उस point of time पे आपका direct connection होता है, परमातमा से, आपके दोनों दिमाग, right brain भी और आपका left brain भी ये दोनों active हो जाते हैं, तो इस point of time पे आपको ठ्यान करना चाहिए, इस point of time पे आपको ना तो किसी व्यक्ति से बात करनी चाहिए, ना कोई वेपारिक decisions लेने चाहिए, ना कोई और गांग करना चाहिए, अगर आपको लगे कि आपकी दोनों, दोनों nostrils आपकी active है, right भी active है, left भी active है, तो आप simply क्या कीजिए, कहीं एक जगा देखकर, sofa पे, chair या कहीं बैट पे, जमीन में आलती बालती मार कर बैठें, और आखवर्द करके, अपने हां, center में ध्यान करके, जिस भी भगवान को आप मालते हैं, या फिर ओम के उपर, आप लोग अराम से concentrate कीजिए, क्योंकि, जब सुशुबना activate होती है, उस point of time पे, हमारी जो concentration है, वो maximum होती है, क्यों maximum होती है, क्योंकि आपने सुना होगा, या तो हमारा left brain active होता है, या हमारा right brain active होता है, इडा नाडी जो है, left नाडी जो है, वो हमारे right brain को represent करती है, right नाडी, सूर्य नाडी, पिंगला नाडी जो है, वो हमारे left brain को represent करती है, लेकिन जब दोनों nostrils active होती है, तो हमारा left भी active है, हमारा right भी active है, तो बहुत ज़्यादा activation हो जाती है brain की, इस point of time पे लिए गए decisions जो है, वो fruitful नहीं होते हैं, तो कैसे में आपको क्या करना है, आप one pointed हो जाते हो, और आपको अपनी one pointedness जो है, वो परमात्मा पे, इश्वर पे concentrate करके, उसका आशिरवार प्रापत करना चाहिए, तो सुशुमना में हमें कुछ नहीं करना है, तो इडा में कुछ करेंगे, या पिंगला में कुछ करेंगे, सुशुमना में हम लोग शान्त रहेकर, केवल भजन करेंगे, या ध्याण करेंगे, ठीक है, तो टाइनिंग क्या है, इडा 60 मिनट से लेकर 1 घंटा 20 मिनट, पिंगला में 60 मिनट से लेकर 1 घंटा 20 मिनट, अब कैसे जल्ज करें, अब ये इसका एक बहुत डिटेल, बहोँ जादा डिटेल है, कृष्णपक्ष, शुकलपक्ष, तिथियां होती है, जब शुकलपक्ष की प्रतीपदा जो पहली फर्स्ट तिथि होती है, उसमें जो सनराइज होता है, उस वो आपको नेट पे पता चलेगा, सबसे पहले आपने किसी भी पंचान में ये देखा एक शुकलपक्ष की सबसे पहली तिथी अमावस्या के अगले दिन जो पहली तिथी होती है शुखलपश की उसमें सन्राइस टाइम क्या है जो भी सन्राइस टाइम होगा उस पॉइंट आफ टाइम पे आपकी इडा नाड़ी अक्टिव होनी चाहिए एस पर योगा नहीं हो रही तो शरीर में कोई ना कोई फ्लॉव है कोई ना कोई इंबैलन्स है लेकिन वो होनी चाहिए और उसके बाद एक घंटे से लेकर एक घंटे 20 मिनिट में वो नाड़िया बदलनी चाहिए यह एक्ट्वल है जो होना चाहिए बट अगर यह नहीं हो र अभी शुकले पक्स मगेरा देखने की इतना कुछ देखने की जरूरत नहीं है जस्ट जो आपकी नाड़ी चल रही है बस उस पर ध्यान करो और उसी पर फोकस करके हमें अक्टेविटीज करनी है जैसे हमें करना क्या है मालो अभी मैं बता रहा था आपको मालो भूब लग है चेंज कर सकते हैं सिंपलेस्ट टाक्नीक क्या है जो नाड़ी आपको एक्टीवेट करनी है उसके बाटवेट्र मालो उसके बनाफोर सब cosmos कहलंद कि सोते हैं Segura सुरफ सिरेंश करने के लिए नारी को तया है बिल्ब़ कुल फ्री उसलों कर करके पहले सुन लो फिर वीडियो को pause करके करके देख सकते हो आपको अभी यह experience हो जाएगा कि नाड़ी कैसे परिवर्तित हो भी है माल दीजिए आपकी left nostril active है ठीक है इडा नाड़ी active है और आपको right पे जाना है तो आप क्या करो left turn करके late जाओ धीरे-धीरे क्या होगा धीरे active होने लग जाएगी ठीक है right active हो गई पांच मिनट right से breathe करो उसके बाद क्या करो फिर से आपको अगर change feel करना है तो अपने right side turn करके late जाओ फिर आपको क्या feel होगा 60 to 80 seconds में जो right वाली है वो block होनी शुरू हो जाएगी left वाली active होनी शुरू जाएगी यह तो है सबसे simplest तरीक अब भी आप उसको pause करके experience कर से अब मान लो आप किसी office में बैठे हो अपने office में बैठे हो जहां पे लेटने की जगा नहीं है और आप टेबल पे हो अपने cabin में हो और आपको खाना खाना है लेकिन आपकी left nostril जो है वो active है और आप उसको right में लेके जाना चाहते हो तो आप अभारत में जो serials आते हैं टीवी पे उनमें देखा होगा कि जो योगी हैं जो जो योगी होते हैं जो पंडित होते हैं योगी होते हैं जो तपस्या करते हैं वो उनमें serials में दिखाते हैं कि वो लो एक डंडा होता है ने इस ताइप का आपने देखा हो ध्यान से इस ताइप के डंडा सा उठा है वो जो उस पे ऐसे हाथ रखके बढ़ते हैं ठीक है उस पे ऐसे हाथ रखके बढ़ते हैं एक्चुली में उस डंडे को कहा जाता है हट डंडा हट डंडा वो डंडा जो है वो ऐसे हाथ रखके वैट नेगले नहीं होता वो डंडा जब एक अपनी आम पिट के अंदर जब उसको दबाया जाता है जैसे लेफ्ट आम पिट में जब उसको दबाया जाता है तो राइट वाली नॉस्ट्रिल तो उसके लिए आपको क्या रहना है एक पानी की बॉटल ले लो गोल वाली वो बॉटल ऐसे लगा के और टाइट प्रेशर मार और थोड़ा सा इस तरब जुखके बैठ तीन-चार बिनट तो आपकी ऑपॉजट वाली नॉस्ट्रिल एक बॉटल भी अग तो आपको इतना सा गरना है अपनी नाड़ी को शिफ्ट करने के लिए तो अगर आपको ये नाड़ी का शिफ्ट करना आ गया तो आप क्या कर सकते हो जब खाना खाना है तो राइट वाले अक्टिवेट कर लो जब कोई कि शांत वाला काम करना है तो लेफ्ट वाली अक्टिवेट कर लो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं कुछ समय में क्या होता है आपकी बॉड़ी को ये पता चल जाता है कि आप जो कर रहे होना वो बॉड़ी के हिसाब से करते हो प्राण आत्मा और मन तीनों के हिसाब से आप च भूग लगेगी आपकी बॉड़ी आपका प्रांड जो है वो राइड वाल एक्टिवेट हो जाएगा जैसे ही आपको कुछ क्रियेटिव करने का मन्द करेगा तो आपकी चंदरनाडी ऑटो एक्टिवेट हो जाएगी तो एक तो यह एक्टिविटी आप लोगों को करनी है ज आपकी जो नाड़ी एक्टिव है जिस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपकी जो भी नाड़ी एक्टिव है आपको अपनी उसी साइड वाली बॉड़ी का प्रयोग करना है सिंपल पॉर एक्जामपल अगर आपकी एड़ा एक्टिव है तो आप अपनी लेफ्ट साइड बॉड बोड़ी का सबसे जादा इस्तमाल करेंगी और अगर आपकी पिंगला एक्टिंग है तो आप अपनी राइट साइड बोड़ी का इस्तमाल करेंगे एक्जाम्पल के तौर पे हम लोग पिंगला को पगटते हैं तो कीड़ा उसका एक्जाक्ट उल्टा हुई या वो आपको बता चली जाएगा माल लीजिए पिंगला एक्टिंग है तो पोई अगर फोन बजा तो आपको फोन राइट साइड से उठाना है तो आपको राइट हैंड से पानी पीना है कहीं किसी स्पेस में आप एंडर करते हो तो आपका राइट पैल पहले अंदर जाना चाहिए कोय व्यक्ति आपसे बा जैसे for example एक व्यक्ति के आप बिलकुल सामने खड़ें बिलकुल सामने आपके व्यक्ति खड़ा है तो सिर्ब अपनी नौस्टिल चेक करनो लेफ्ट चल ही राइट चल रही है राइट नौस्टिल चल रही है तो आप अपना पॉस्चर हल्का सा यूँ करें ताकि right nostril के सामने आपका वो व्यक्ति आ जाए सिर्फ इतना सा करने से ना इतना सा करने से होगा क्या सामने वाला जो व्यक्ति है उससे जो भी आपकी बात होगी वो केवल आपके विद्ध में होगी और actually बनाओं ये जो विद्ध्याएं हैं ना इनको छुपा के बहुत रखा गया है क्योंकि इसका गलत इस्तमाल ना हो तो आप लोगों को भी ये विद्ध्या केवल और केवल सही चीजों के लिए इस्तमाल करनी है किसी भी गलत चीज में अगर आप इस विद्ध्या का इस्तमाल करते हो तो इस विद्ध्या को कहते है शि के मुख से निकला हुआ और ये जो विद्या है ये भगवाद शिव ने सबसे पहले माता पारवती को दी थी और माता पारवती से आगे उनके और ॥ैसिपल्स में ये विद्या गई ठीक हैं तो वो देख रहे हैं तो कभी भी इस विद्या को किसी गलत परपस के लिए आप इ इस्तमाल कर सकते हैं तो दो चीजें आप लोग अपने जीवन में ट्राइ कीजिए बच्चे आपकी बात नहीं सुन रहे हैं आप बोल रहे हो पढ़ ले वह कार्टून देखने में मिजी है मुबाइल फोन में मिजी है तो यह अपना टेस्ट करना इस चीज को टेस्ट करना क् लेफ्ट नॉस्ट्रिल एक्टिव है तो बच्चे की तरफ राइट साइड मोगर इने बोलो वह आपकी बात 100% मना कर देगा कुछ मर्जी कर लो आपकी बात मानेगा यह नहीं दो मिनिट के बाद आप ऐसे लेफ्ट साइड से जाओ उस बच्चे के पास और बच्चे आपक क्यूंकि लेफ्ट है तो आपको प्यार से बात करने ही पड़ेगी क्योंकि चंदरनाडी शांती का प्रति एक बार प्यार से बोलो तो एक बार प्यार से बोलो बड़ा प्लीज इस पॉन को रड़े और पढ़ाईगा इस बात को इस एक्टिविटी को आप लोग करिए लाभ मिलता है इसका तो मेरे साथ कमेंड बॉक्स में जरूर अपना जो भी विचार है आपके उनको शेयर कीजिए धन्यों